Hello friends, welcome to my channel truth of share market. आज हम डिस्कस करेंगे about H D F C bank, S B I, Axis bank, I C I C bank, Adani for twenty second of Feb. बात करें तो आई सी आई सी बैंक की, तो ये एक ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम है, ये एक ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। अगर ये ट्रेंड लाइन के ऊपर जाता है ना, तो एक ब्रेकआउट होगा ट्रेंड लाइन का और एक बुलिश मूवमेंट हमें दिख सकता है। लेवल जो है that is important, eight fifty seven के ऊपर जाता है तो eight sixty three and eight seventy one ये हमारे टारगेट होंगे, और एट फिफ्टी के नीचे आता है तो eight forty five and eight thirty eight ये दो टारगेट हमें मिल सकते हैं। और अगर ट्वेल्व पी एम तक अगर ये रुका रहता है तो हमें ट्रेंड लाइन के रेस्पेक्ट में एंट्री एंड एग्जिट करना है, ठीक है। ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है, क्लोजिंग पॉइंट को लेके हमें ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें that is H D F C bank. H D F C bank की बात करें तो ये भी same fifteen minute time frame पे एक ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है। अगर ये ट्रेंड लाइन को का ब्रेकआउट देता है तो बुलिश मूवमेंट, एंड इसके नीचे अगर सर्वाइव करता है तो बियरिश सेलिंग प्रेशर जनरेट होगा। 1654 के ऊपर अगर हम बात करें तो हम बाइंग करेंगे फॉर 1661 एंड 1668, एंड अगर हम बात करें सेलिंग के लिए तो 1643 के नीचे हम सेल करेंगे for the target of 1636 and 1627, that is for H D F C. ये सर्वाइवल की बात जो है वो थर्टी मिनट्स के लिए है। अगर थर्टी मिनट्स इन लेवल के नीचे या ऊपर रहता है तो ही हम एंट्री करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे, है ना। नेक्स्ट अगर हम बात करें that is Axis bank. Axis bank share once again सारे बैंकिंग सेक्टर के शेयर एक ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। ये इस एक्सिस बैंक की बात करें तो ये डे कैंडल में एक ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहे हैं ना। सो बाइंग का के लिए लेवल है that is eight fifty five. अगर 855 के ऊपर सर्वाइव करता है थर्टी मिनट्स तो eight seventy two and eight eighty five के टारगेट हमें मिल सकते हैं। एंड अगर सेलिंग की बात करें 840 के नीचे जाता है तो 823 एंड 805 ये दो टारगेट ओपन हो जाएंगे हमारे लिए for Axis bank. Next S B I. S B I की बात करें तो 528 के ऊपर बाइंग आएगी, जनरेट होगी। फर्स्ट टारगेट हमारा 532 1% होगा एंड सेकंड टारगेट हमारा 539 यानी 2% का मूवमेंट कल के लिए पॉसिबल है। एंड अगर सेलिंग साइड की बात करें तो that is 523 को ब्रेक करे, सर्वाइव करे फॉर थर्टी मिनट्स तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 519 एंड 514। एस बी आई को लिंक आप हमेशा अडानी से करना। अडानी में अगर सेलिंग प्रेशर है तो एस बी आई में भी सेलिंग प्रेशर रहेगा, और अडानी में बाइंग है तो एस बी आई में भी बाइंग हमें दिख सकती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें that is Adani. Adani enterprises के लिए 1690 और 1560 ये दो लेवल हैं, that is no trading zone. अगर 1690 को क्रॉस करता है तो 1880 और 2160 के टारगेट हमें मिल सकते हैं। एंड अगर सेलिंग साइड की बात करें तो 1560 के नीचे अगर जाता है तो 1426 एंड 1050 ये सेलिंग के टारगेट बढ़े हैं बिकॉज़ अगर कोई न्यूज़ अगर आती है एंड उसकी वजह से गिरना स्टार्ट होगा तो सेलिंग प्रेशर जनरेट होगा, है ना। So that's for today. If you like it please like, subscribe and share. Thank you.